नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं अच्छे होंगे। मेरा नाम है सनोज कुमार, Umang Study में आप सभी का स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करने वाले हैं आर आर बी रांची के ऑफिशियल वेबसाइट पर आई एक नोटिस के बारे में, जो कि दो हज़ार अठारह वाले स्टूडेंट्स के लिए है। तो सारी जानकारी आपको डिटेल में मालूम चल जाएगी। उससे पहले यदि अगर अभी तक आपने Umang Study यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा रेलवे भर्ती की हर पल की अपडेट के लिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक इन्फॉर्मेशन है फ्रेंड, जब से आप लोगों का R R C group D exam date के ऑफिशियल नोटिस आई है, तब से आर आर बी के जो मैक्सिमम स्टूडेंट्स है उसकी हमारे पास एक ही इंक्वायरी आ रही है कि सर हम लोग फ्री में मॉक टेस्ट कहाँ से लगा सकते हैं। तो फाइनली आपका इंतजार खत्म हो चुका है फ्रेंड, और ओली बोर्ड आप सभी स्टूडेंट्स के लिए लाया है ग्रुप डी के स्टूडेंट्स के लिए फ्री मॉक टेस्ट, जो कि दो और तीन जुलाई को होगी। इसमें तीन लाख प्लस एस्पायरेंट्स जो है कि आप लोग का लाइव मॉक टेस्ट को अटैम्प्ट करेंगे, जिसमें आप लोग को लेटेस्ट टेस्ट पैटर्न पर यह मॉक टेस्ट होने वाला है। सॉल्यूशन प्लस परफॉर्मेंस एनालिसिस भी आपको मिलने वाला है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में साथ ही कमेंट सेक्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप आसानी इस फ्री टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के लिए फ्रेंड्स हम लोग आ चुके हैं आर आर बी रांची के ऑफिशियल वेबसाइट पे। यहाँ पे न्यूज अपडेट्स वाले सेक्शन में दिख जाएगा एक जुलाई दो हज़ार बाईस के डेट में नोटिस दिखेगा, दो दो नोटिस दिखेगा एक जुलाई का। एक आप लोगों का सी एन नंबर तीन दो हज़ार उन्नीस के रिगार्डिंग है, जो कि प्रोविजनल पैनल है for post of junior stenographer. ठीक है, ये नोटिस जो है कि इंग्लिश में है। नेक्स्ट जो एक जुलाई दो हज़ार बाईस का नोटिस है वो आप लोगों का provisional panel for the post of assistant loco pilot C N number one दो हज़ार उन्नीस। इस लिंक पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके का एक नोटिस ओपन होगा। ये आपके सामने वो ऑफिशियल नोटिस है friend, R R B Ranchi. The following is the provisional panel for the post of assistant loco pilot C N number one दो हज़ार उन्नीस वन दो हज़ार अठारह of railway recruitment board Ranchi. The panel papers of the following candidates are being sent to the principal chief personnel officer. ये जो पैनल है ये आप लोगों का साउथ ईस्टर्न रेलवे के जो प्रिंसिपल चीफ पर्सनल ऑफिसर हैं इसको भेज दिया गया है। मैंने कई बार आप सभी स्टूडेंट्स को बताया कि ये जो आर आर बी का वर्किंग मॉडल होता है वो क्या होता है, वो मैं फिर से आपको एक बार बता देना चाहता हूँ। एक आर आर बी जो होती है फ्रेंड्स, ये मल्टीपल जोन्स के लिए जो है कि काम करती है। तो ये जो पैनल अभी जारी किया गया है ये जो है कि आप लोगों का साउथ ईस्टर्न रेलवे को भेज दिया गया है। अब साउथ ईस्टर्न रेलवे के पास जो भी डिवीजन से डिमांड्स आई होगी वो साउथ ईस्टर्न रेलवे अपने रिस्पेक्टिव डिवीजन्स को जो है कि उन स्टूडेंट्स की लिस्ट भेज देगी। फिर वो रिस्पेक्टिव जो डिवीजन्स होंगे वो उन स्टूडेंट्स को ज्वाइनिंग भेजेगी। तो आर आर बी का जो काम होता है वो यहीं तक होता है कि पैनल बना करके उस जोन को दे देना, क्योंकि आर आर बी उस जोन के लिए ही काम कर रही होती है जो जोन अपना रिक्वायरमेंट जैसे कि आर आर बी को भेजती है। तो आर आर बी का काम होता है बस केवल भर्ती प्रक्रिया को कंप्लीट करवाना। तो टोटल ये चार पेज का पी डी एफ है जिसमें पाँच सौ बहत्तर स्टूडेंट्स का सिलेक्शन हुआ है और यहाँ पे जो कट ऑफ मार्क्स है वो भी यहाँ पे दिया गया है। Chairman railway recruitment board Ranchi. तो सबसे बड़ा ये सवाल खड़ा होता है फ्रेंड, जो आप लोग का रिक्रूटमेंट दो हज़ार अठारह में आई थी, जिसकी की परीक्षा भी दो हज़ार उन्नीस दो हज़ार अठारह में ही हो गई थी, तो इस इन लोगों की जो कंप्लीट ज्वाइनिंग है ये अभी तक आखिर क्यों नहीं कंप्लीट हो गई? ये एक बहुत बड़ा सवाल होता है, कहीं खड़ा होता है कहीं ना कहीं रेलवे के ऊपर। तो जो ग्रुप डी और एन टी पी सी के स्टूडेंट्स है, कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स के मन में भी ये सवाल आ सकता है कि सर जो वैकेंसी दो हज़ार उन्नीस में आई थी, दो हज़ार बाईस में जिसकी परीक्षा भी नहीं हुई है, ग्रुप डी की जो परीक्षा वो सत्रह अगस्त से स्टार्ट होने वाली है और कब तक चलेगी या इसकी अभी कोई एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो हम लोगों की ज्वाइनिंग कब तक कंप्लीट होगी?
तो जो एन टी पी सी और ग्रुप डी के स्टूडेंट्स हैं, मुझे लगता है उन स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि रेलवे के ऊपर ऑलरेडी बहुत ज़्यादा दबाव है। जब से आप लोगों का प्रोटेस्ट हुआ है तब से जो रेलवे का वर्किंग मॉडल है वो पूरी तरीके से चेंज हो चुका है। तो जहां आप लोग देख रहे हैं कि दो हज़ार अठारह की जो भर्ती है उसकी ज्वाइनिंग दो हज़ार बाईस तक चल रही है, जिसका ये कहीं से भी मतलब नहीं होता है कि जिसकी परीक्षा आप लोगों को दो हज़ार बाईस में हो रही है तो ये ज्वाइनिंग दो हज़ार पच्चीस से चलेगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। क्योंकि आपने देखा होगा जब से आप लोगों का प्रधानमंत्री कार्यालय के द्वारा जो ट्वीट आया था कि प्रधानमंत्री जी का जो मिशन है कि मिशन मोड में डेढ़ लाख डेढ़ साल में दस लाख नौकरियां देनी है, उसके बाद रेलवे मंत्री जी का जो इंटरव्यू आया था वहां पर उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा था कि जून दो हज़ार तेईस तक हमें सारे स्टूडेंट्स की जो ज्वाइनिंग है वो कंप्लीट करवानी है। तो उम्मीद ही नहीं बल्कि पूर्ण विश्वास है कि जो एन टी पी सी और ग्रुप डी के स्टूडेंट्स हैं उनकी जो ज्वाइनिंग प्रक्रिया है वो इतनी ज़्यादा डिले बिल्कुल भी नहीं होगी। जून दो हज़ार तेईस तक सारे स्टूडेंट्स की ज्वाइनिंग कंप्लीट हो जानी चाहिए। तो यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में एक सवाल आता होगा, सर ये पाँच सौ बहत्तर कैंडिडेट्स ही तो हैं, वहाँ तो बहुत बड़े मास लेवल पर वैकेंसी आई थी, मैक्सिमम स्टूडेंट्स की तो ज्वाइनिंग हो ही गई है, क्या फ़र्क पड़ता है कुछ स्टूडेंट्स की ज्वाइनिंग देर से ही होती है। तो आप इसको ऐसे सोच के देखो फ्रेंड, यदि अभी एन टी पी सी या ग्रुप डी की बात करते हैं, आप सोचे देखो कुछ स्टूडेंट्स में यदि आपका नंबर आपका नाम आ जाए और आप मैक्सिमम जो स्टूडेंट्स है उसकी ज्वाइनिंग दो हज़ार तेईस में आ जाए और कुछ स्टूडेंट्स रह जाते हैं उनकी ज्वाइनिंग दो हज़ार छब्बीस में हो, तो आपको कैसा लगेगा। इसलिए हम लोगों की जो बार बार मांग है रेलवे एग्जामिनेशन कैलेंडर की, उस मांग को हम लोग बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाले हैं। इसलिए Umang Study रेलवे में जो भी कमियां हैं हमेशा से उसके ऊपर सवाल उठाती रही है और आगे भी उठाती रहेगी। तो उम्मीद ही नहीं बल्कि पूर्ण विश्वास है कि रेलवे का ये जो वर्किंग मॉडल है इसको चेंज करे और पूरी की पूरी भर्ती प्रक्रिया विद इन मतलब कि टाइम लिमिट के अंदर कंप्लीट करे। इसके बारे में आपका क्या राय है कमेंट करके जरूर बताइएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।